दोस्तों, अगर आपको Vivo Y100 5G smartphone मिलता है चौबीस हजार रुपए का और Realme GT Neo 3T 5G smartphone मिलता है बीस हजार रुपए में, तो आप कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना पसंद करोगे, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन दोनों स्मार्टफोन की unboxing और comparison करने वाले हैं एक साथ। देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन रहता है आपके लिए सबसे बेस्ट। शुरुआत हम Vivo Y100 से करते हैं। तो इसका बॉक्स जैसे ही आप ओपन करोगे तो सबसे ऊपर पाओगे एक स्मार्टफोन। इसे हम फिलहाल साइड रख लेते हैं। अंदर I M E I stickers tray के अंदर रखा हुआ है ये फोन, और यहाँ पर आपको एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर मिलता है, कुछ documents, quick start guide, user manual, warranty card, एक चार्जर मिलता है व्हाइट कलर का, काफी बड़े साइज का। ये 44 वॉट का फ्लैश चार्जर है जो कि मोबाइल को 60% चार्ज कर लेगा आधे घंटे में। इसके बाद आपको एक काफी बड़ी यूएसबी केबल मिलती है, ये टाइप सी यूएसबी केबल है। और अब आते हैं हम Realme GT Neo 3T 5G smartphone की ओर। काफी बड़ा बॉक्स है दोस्तों, और इस पर एक इन्वेलप मिलता है काफी बड़ा, जिसके अंदर quick start guide, user manual, SIM ejector pin रखी गई है। यहाँ आपको एक बड़ी ट्रे मिलती है जिसके अंदर फोन रखा गया है, इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखें तो एक बड़ी साइज की आपको मोटी केबल मिलती है टाइप सी, और यहाँ चार्जर अडोप्टर। पहले ये कवर देख लेते हैं, फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का दिया गया है। देखिए ये 80 वोट का एक सुपर डर्ट चार्जर है जो कि मोबाइल को 12 मिनट में ही 50% चार्ज कर लेगा। और ये देख सकते हैं काफी हैवी ये चार्जर अडोप्टर है। और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है रियलमी और ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आता है Vivo Y100। दोनों की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था, यहाँ पर रियलमी फास्ट ऑन हो गया है दोस्तों। इसके अलावा दोनों पर आपको प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड भी लगे हुए मिल जाते हैं। ब्राइटनेस दोनों स्मार्टफोन की हमने ऑलरेडी फुल करके रखी हुई है, तो 1300 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस आपको दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाती है। अब दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले को करीब से देखें तो दोनों ही स्मार्टफोन में जो एज और बेजल्स हैं वो कॉर्नर और ऊपर से तो काफी थिक है, लेकिन नीचे चिन आपको वीवो में बहुत ही ज्यादा देखने को मिल जाती है। यहाँ थोड़ी कम की जा सकती थी, देखिए रियलमी में कितनी कम यहाँ पर दी गई है। दोनों ही स्मार्टफोन में स्क्रॉल अप करते ही यहाँ सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी दोनों स्मार्टफोन में दिए गए हैं। टच दोनों का काफी स्मूथ है, लेकिन रियलमी का फास्ट लग रहा है दोस्तों। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है आपको रियलमी में, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको मिलता है Vivo Y100 में। और ये है दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल। दोनों में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है। यहाँ Vivo Y100 का जो बैक पैनल है कलर चेंजिंग बैक पैनल है दोस्तों। अगर आप धूप में चलते हैं तो इसे इसका कलर काफी ज्यादा येलो टाइप का हो जाता है, जो काफी डार्क हो जाता है, अच्छा लगता है वैसे, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों। वीवो की ब्रांडिंग यहाँ पर की गई है और अच्छा लग रहा है वैसे ये कलर वेरिएंट भी। यहाँ पर ऊपर आपको अलग टाइप की फिनिशिंग मिलती है, नीचे अलग टाइप की, यहाँ मैट फिनिशिंग, ऊपर है ग्लोसी फिनिशिंग, और यहाँ रेनबो कलर जो काफी बढ़िया लग रहे हैं। इसके अलावा कैमरा मॉड्यूल को देखें तो एक बड़ा सा लेंस यहाँ पर दिया गया है जिसके अंदर दो कैमरे फिट हैं और नीचे वाले के अंदर एक एलईडी फ्लैश लाइट और एक कैमरा फिट किया गया है। यहाँ मेन कैमरा आपको मिलता है 64 मेगापिक्सल का 2 megapixel micro sensor, 2 megapixel depth sensor camera with LED flash light. वहीं रियलमी के बैक पैनल को देखें तो कॉर्नर से ये हल्का कर्वी है और इस पर आपको स्क्वायर दिख रहे होंगे जब इन पर लाइट पड़ रही है तो ये भी बढ़िया लग रहे हैं। नीचे रियलमी की ब्रांडिंग, कैमरा मॉड्यूल थोड़ा अलग मिलता है, दो बराबर साइज के लेंस, एक छोटा लेंस। यहाँ भी मेन कैमरा है 64 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी है जो वीवो यहाँ पर नहीं दे रहा है, प्लस 2 मेगापिक्सल का micro sensor camera with LED flash light. Front में दोनों ही स्मार्टफोन 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दे रहे हैं। कॉर्नर दोनों के अलग अलग टाइप के देखने को मिलते हैं, जहां राइट साइड में आपको मिलेगी पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स आपको वीवो में मिलते हैं। यहाँ Realme volume rockers left side में दे रहा है। ऊपर की side secondary mic noise cancellation के लिए दोनों में मिलेंगे। सिम ट्रे वीवो आपको ऊपर की साइड दे रहा है। यहाँ पर आप दो सिम कार्ड एक साथ लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। और रियलमी में आपको सिम ट्रे बॉटम में दी गई है और यहाँ पर सिर्फ दो सिम कार्ड लगा सकते हैं। मेमोरी कार्ड का कोई स्लॉट आपको रियलमी नहीं दे रहा है। बाकी आपको दोनों स्मार्टफोन में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल्स दिए गए हैं। रियलमी आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक भी नहीं देता है। और अब सेटिंग पे नजर डालते हैं तो वीवो से शुरुआत करते हैं। इसकी सेटिंग को ओपन करोगे तो अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां सारे ऑप्शन, सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। फनटच ओएस 13 पे रन कर रहा है ये स्मार्टफोन। 2.4 गीगाहर्ट्ज का octa core processor, MediaTek Dimensity 900 का चिपसेट आपको मिलता है। Eight GB RAM plus eight GB virtual RAM, sixteen GB तक इसकी रैम ले जा सकते हैं। एंड्रॉइड 13 और वन ट्वेंटी एट जीबी का मेगा स्टोरेज आपको इसमें मिल जाता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी आप इसमें वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं और यूएफएस 3.1 का स्टोरेज टाइप आपको मिल जाता है। सिक्स एन एम का फैब्रिकेशन और माली जी सिक्सटी एट के ग्राफिक आपको इसमें मिलते हैं। RAM type L P D D R four X दिया गया है। और अब आते हैं Realme GT Neo 3T smartphone की ओर। तो यहाँ सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा, जहां नीचे आपको अबाउट फोन सेक्शन दिखेगा। Realme UI version 3.0 दिया गया है। स्टोरेज आपको इसमें भी वन ट्वेंटी एट जीबी का मिलता है, लेकिन एक्सपेंडेबल मेमोरी तो आप इसमें बढ़ा नहीं सकते। एंड्रॉइड 12 के साथ आता है ये स्मार्टफोन, जिसमें आपको six GB RAM plus two GB virtual RAM, RAM type L P D D R four X और स्टोरेज टाइप UFS 3.1 का मिलता है। 3.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट मिलता है, जो कि एक तगड़ा प्रोसेसर है। गेमिंग के लिए बहुत बढ़िया स्मार्टफोन आपको ये मिल जाता है, जिसमें सेवन एन एम का फैब्रिकेशन, एड्रीनो 650 के ग्राफिक दिए गए हैं। एक छोटी सी नजर दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालें तो दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को मैंने एक साथ ओपन कर लिया है। कैमरा क्लैरिटी में कोई शक नहीं, दोनों ही स्मार्टफोन आपको बहुत बढ़िया कैमरा दे रहे हैं। क्लैरिटी आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं, बहुत अच्छे कलर्स दोनों स्मार्टफोन के कैमरा में आपको मिल जाते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन में एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, 6.38 इंच की full HD plus AMOLED display मिलती है Y100 में, जिसका एस्पेक्ट रेशो twenty is to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 413 पीपीआई की मिलती है। वहीं पर Realme GT Neo 3T 5G में आपको 6.62 इंच की full HD plus AMOLED display मिलती है, जिसका एस्पेक्ट रेशो twenty is to nine, Screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 398 पीपीआई की मिलती है। इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है। Vivo Y100 में कौन सा प्रोटेक्शन दिया गया है ये कंपनी ने कहीं भी मेंशन नहीं किया है। इसके अलावा 158.9 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 7.7 मिलीमीटर थिकनेस, 181 ग्राम का है ये स्मार्टफोन, जिसके अंदर 4500 mAh की बैटरी लगी हुई है। वहीं 162.9 मिलीमीटर की हाइट के साथ आता है रियलमी, जिसकी थिकनेस है 8.6 mm की, तो ये थोड़ा सा मोटा है, 194.5 ग्राम का है। इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। बाकी दोस्तों फ्रंट कैमरा देख लेते हैं दोनों स्मार्टफोन का कैसा है। 16 मेगापिक्सल के कैमरा आपको दोनों में मिलते हैं फ्रंट में। तो ओहो अच्छे कलर है यहाँ पर दोनों स्मार्ट नॉर्मल मोड में आ जाते हैं, वीवो में पोर्ट्रेट मोड था तो बहुत ही बढ़िया सेल्फी कैमरा मिल जाते हैं दोनों स्मार्टफोन में। पर्सनली मुझे यहाँ पर रियलमी का कैमरा ज़्यादा बेटर लगा। अगर आपको कलरफुल कैमरा पसंद आते हैं तो रियलमी का कैमरा आपको ज़्यादा पसंद आएगा, बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है। तो फ्रेंड्स ये थे 20 और चौबीस हज़ार रुपये के अंदर आने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन। अब आप कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको बढ़िया लगा। वीवो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा ओवर प्राइस लगा दोस्तों, जिस हिसाब के इसके फीचर्स है, डिजाइन के मामले में कोई शक नहीं, लेकिन इतनी बड़ी बात भी नहीं है। आजकल तो ग्यारह बारह हजार रुपए की रेंज के मोबाइल में भी ऐसा ही डिजाइन मिल रहा है। कलर चेंज करता है तो कौन सी बड़ी बात है दोस्तों। एक कलर चेंज वाला मोबाइल परचेज करने के लिए थोड़ी ना कोई चौबीस हजार रुपए खर्च करेगा। बस हमें अच्छा स्मार्टफोन चाहिए जिसमें अच्छा प्रोसेसर हो, गेमिंग के लिए हो और कभी लैग ना करे। तो दोस्तों यहाँ पर चार्जर देने में थोड़ी कंजूसी कर दी, सुपर बुक चार्जर देना चाहिए था जो कि मोबाइल को काफ़ी फास्ट चार्ज करे। बाकी आपको यहाँ पर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो ये 120 हर्ट्ज का भी हो सकता था। और यहाँ पर ड्रॉप नॉच की जगह पंच होल डिस्प्ले भी हो सकती थी जो नहीं दी है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है। Realme GT Neo 3T अगर आपको बीस हज़ार रुपये से कम कीमत में मिल रहा है तो मैं तो कहूँगा चाहे छः सात महीने पुराना मोबाइल क्यों ना हो ये, फिर भी आप परचेज कर सकते हो।